प्यारे दोस्तों नमस्कार, मैं संदीप एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका Career Planet की ऑनलाइन क्लासेस में। दोस्तों Tally Prime course की इस श्रृंखला में आज की क्लास में हम इस कोर्स का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, Backup and restore. देखिए tally का डाटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत वैल्यूबल होता है, इसीलिए इसकी सुरक्षा, इसको सेव करना भी उतना ही वैल्यूबल और महत्वपूर्ण है। आपने Backup वर्ड को सुन रखा होगा। Backup जो वर्ड है उसका सीधा सा मतलब है सेकेंडरी प्लान। जनरली इस तरह से बात करते हैं कि इस पर्सन के पीछे तो बहुत बड़ा Backup है, it means उसके पास प्राइमरी प्लान के साथ साथ सेकेंडरी प्लान भी है। जब उसका प्राइमरी प्लान फेल हो जाए तो सेकेंडरी प्लान से वो सर्वाइव कर सकता है। ठीक यही कॉन्सेप्ट हमारे tally डाटा के साथ भी है। हम tally में ईजिली काम करते हैं तब तक तो ठीक है, लेकिन कभी hard disk fail हो जाए या फिर कभी हमारा डेटा करप्ट हो जाए तो वो कंडीशन बहुत नुकसानदायक हो सकती है। तो उससे बचने के लिए हमें प्रॉपर एक Backup प्लान तैयार करना होता है। तो इस क्लास में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरह से हमें tally डाटा को सुरक्षित करना है, किस तरह से हमें उसका Backup लेना है। तो आइए शुरू करते हैं। Tally Prime में Backup के लिए हमें डेटा मेनू का यूज़ करना है। डेटा मेनू में हमें ऑप्शन मिलेगा Backup and restore और नीचे एक ऑप्शन मिलेगा डेटा पाथ। जब हम Backup लेने के लिए जाते हैं तो यहाँ पर Backup ऑप्शन को सेलेक्ट करते ही tally सबसे पहले पूछता है backup destination path. Destination means आपको अपनी companies का किस जगह पर, किस लोकेशन पर Backup स्टोर करना है। अब ये लोकेशन क्या होती है तो एक बार मैं आपको कंप्यूटर के स्टोरेज ड्राइव्स दिखा देता हूं। ये हमारी स्टोरेज ड्राइव्स हैं, C drive, E drive, F drive और गूगल ड्राइव। तो गूगल ड्राइव यानी cloud स्टोरेज, ये हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले जो स्टोरेज डिवाइसेस हमारे सिस्टम में होती है, चाहे वो hard disk के पार्टीशन हो, C drive, E drive, F drive या कोई pen drive हो, सी डी डी वी डी हो, उसमें हम Backup ले सकते हैं। तो शुरुआत में हमें डेस्टिनेशन लोकेशन सेलेक्ट करनी होती है कि हमें अपना Backup वाली फाइल्स कहाँ स्टोर करनी है। और इसके लिए आपको यह भी ध्यान रखना है कि सी ड्राइव जो होता है वो प्राइमरी ड्राइव होता है। इसी ड्राइव के अंदर ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम स्टोर होता है और ऑपरेटिंग सिस्टम से ही हमारा कंप्यूटर काम करता है। तो इस ड्राइव में, सी ड्राइव में कभी भी हमें Backup वाली फाइल्स को स्टोर नहीं करना है। उसके लिए आप सी ड्राइव को छोड़कर दूसरी कोई से भी पार्टीशन, ई ड्राइव, एफ ड्राइव या pen drive में डेटा का Backup ले सकते हैं। सीडी और डीवीडी में Backup लेना वो तो अब बंद हो चुका है, उसका कोई यूज़ भी नहीं है। pen drive में फिर भी लोग Backup लेते हैं। सी ड्राइव के लिए इसलिए मैं आपको मना कर रहा हूँ क्योंकि सी ड्राइव के अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम स्टोर है और ऑपरेटिंग सिस्टम की कोई भी एक फाइल मिस हुई तो पूरा सिस्टम क्रैश हो जाता है।
तो उससे बचने के लिए आपको सी ड्राइव में Backup नहीं लेना चाहिए, उसके स्थान पर आप दूसरी ड्राइव्स का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी Backup लेते समय मैं ई ड्राइव का यूज़ करूंगा। इस ई ड्राइव पार्टीशन का यूज़ करते हुए इसमें Backup की फाइल्स स्टोर करूंगा। अब Backup लेने के लिए फिर से हम डेटा मेनू का यूज़ करेंगे और डेटा मेनू में डेटा पाथ को कॉन्फ़िगर करेंगे कि किस जगह पर हमें डेटा का Backup लेना है। तो यहाँ पर आप दो लाइन देख रहे हैं। फर्स्ट ऑप्शन में लिखा हुआ है Company डेटा पाथ, ये वो पाथ है जहाँ पर हमारी सारी tally की companies स्टोर हैं। दूसरा जो पाथ है वो डेस्टिनेशन पाथ है जहाँ पर हम Backup को स्टोर करने वाले हैं। ये पाथ हमें स्पेसिफाई करना होता है। इस पाथ को स्पेसिफाई करने के लिए आप सेलेक्ट फ्रॉम ड्राइव और स्पेसिफाई पाथ दोनों कमांड्स का यूज कर सकते हैं। सेलेक्ट फ्रॉम ड्राइव थोड़ा आसान मेथड है। इसके माध्यम से आप पर्टिकुलर ड्राइव सेलेक्ट कर लीजिए, किस ड्राइव में आप Backup रखना चाहते हैं और किस फोल्डर में रखना चाहते हैं। जैसे मैंने ई ड्राइव को सेलेक्ट किया तो ई ड्राइव में जितने भी फोल्डर्स हैं उनकी लिस्ट मुझे यहाँ दिखाई दे रही है। मैं पर्टिकुलर किसी भी फोल्डर को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकता हूँ। अदरवाइज हम यहाँ पर पाथ को स्पेसिफाई भी कर सकते हैं, पाथ को टाइप कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ टाइप कर रहा हूँ ई कोलन स्लैश Backup. अब उस लोकेशन पर यह फोल्डर अगर नहीं है तो एंटर प्रेस करने के बाद tally आपको एक मैसेज देगा, ई ड्राइव पर ये फोल्डर बना हुआ नहीं है, do you want to create it, आपको यहाँ पर यस करना है। तो इस लोकेशन पर ये फोल्डर क्रिएट हो जाएगा। अदरवाइज आप पहले से बने हुए जितने भी फोल्डर्स हैं उनमें से किसी भी फोल्डर का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं आप नया फोल्डर ही क्रिएट करें। तो मैंने आपको दोनों मेथड बता दिए हैं। आप चाहें तो नया फोल्डर क्रिएट करते हुए tally Prime से ही फोल्डर क्रिएट हो जाएगा, उसका यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप पहले से बने हुए फोल्डर्स का यूज़ कर सकते हैं। तो पाथ को स्पेसिफाई करने के बाद फिर हमें जाना है Backup ऑप्शन में, डेटा मेनू में फर्स्ट ऑप्शन Backup. यहाँ पर आप देखेंगे तो अब Backup डेस्टिनेशन पाथ सेट हो चुका है, ई कोलन स्लैश Backup, ये हमारा फोल्डर है जहां पर Backup स्टोर होने वाला है। साइड में आपको लिस्ट ऑफ companies दिखाई दे रही है कि इस Tally Prime में जितनी भी companies हैं उनमें से किस कंपनी का आप Backup लेना चाहते हैं। तो मैं first X Y Z private limited जिसका नंबर है टेन थाउजेंड, इस कंपनी का Backup लेना चाहता हूं। तो मैंने इस कंपनी को सेलेक्ट किया। इसके अलावा भी आप मल्टीपल companies का एक साथ Backup ले सकते हैं। यहाँ आप कंपनी सेलेक्ट कर लीजिए, जितनी companies आप सेलेक्ट करेंगे उसका Backup वहां पर स्टोर हो जाएगा। जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे एक्सेप्ट का मैसेज आपके सामने आएगा, इसे आप एक्सेप्ट कर लीजिएगा। एक्सेप्ट करते ही उस पर्टिकुलर डेस्टिनेशन पर जो हमने फोल्डर क्रिएट किया था ई ड्राइव में, वहां पर Backup फाइल स्टोर हो चुकी है। आइए उस लोकेशन पर चलते हैं। ई ड्राइव में Backup वाला फोल्डर यहाँ पर क्रिएट हो चुका है और इसके अंदर हमारी Backup फाइल स्टोर हो गई है। Backup फाइल को आप देखेंगे तो जितनी भी Backup फाइल्स होंगी वो स्टार्ट होंगी T B K nine hundred format के साथ और अंडरस्कोर लगाकर उस कंपनी का जो नंबर था वो भी साथ में यहाँ पर ऐड हो जाता है। टेन थाउजेंड कंपनी थी, डॉट जीरो जीरो वन tally ने यहाँ पर उसके साथ इंसर्ट कर दिया है। केवल एक ही फाइल में पूरी कंपनी का Backup यहाँ पर स्टोर हो जाता है। ये फाइल केवल और केवल Tally Prime में ही रीड हो सकती है। जब हम वापस से इसे रिस्टोर करेंगे तो इसी फाइल से हमारा सारा डेटा Tally Prime में स्टोर कर सकते हैं। और इस फाइल को आप अपने ऑडिटर को, अपने सीए को भी भेज सकते हैं, ट्रांसफर कर सकते हैं।
यदि आप फिर से कंपनी के backup को tally Prime में रिस्टोर करना चाहते हैं तो डेटा मेनू में ही आपको मिलेगा रिस्टोर ऑप्शन। इस ऑप्शन से हमने जो डिफ़ॉल्ट पाथ सेट किया था backup के लिए, उस लोकेशन पर जितनी companies का backup स्टोर होगा उन सब की लिस्ट आपको दिखाई देगी। जिस कंपनी का आप backup restore करना चाहते हैं उस पर्टिकुलर कंपनी को सेलेक्ट कीजिएगा। देन आपको एंटर प्रेस करते हुए एक्सेप्ट करना होगा। तो आपने ध्यान दिया होगा कि अब हमारा backup ई ड्राइव से tally का जो कंपनी का डेटा पाथ है उस पाथ पर जाकर रिस्टोर होगा। लेकिन यहाँ जैसे ही आप रिस्टोर करेंगे तो tally आपको एक वार्निंग मैसेज देगा कि आपका जो डेटा है पहले से आप इस कंपनी में काम कर रहे हैं और टेन थाउजेंड नंबर की जो कंपनी है उसका डेटा यदि आप रिस्टोर करेंगे तो ओवरराइट हो जाएगा। तो यहाँ आपको थोड़ा ध्यान रखना है, सावधानी रखनी है। यदि आपने backup लेने के बाद tally Prime में उसी कंपनी में आगे और काम किया है तो डेटा आपका ओवरराइट हो सकता है और जिस डेट तक आपने backup ले रखा है उसी डेट तक का डेटा आपको दिखाई देगा। तो इस स्टेप पर आकर थोड़ा सा आपको सावधानी रखनी है। अभी मैं एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इसे यस कर रहा हूँ। यस करने पर उस कंपनी का डेटा यहाँ पर रिस्टोर हो चुका है। तो ये जो मैंने आपको प्रोसेस बताया ये एक जनरल प्रोसेस है। इसी तरह से backup और रिस्टोर किया जाता है और हमें ये प्रोसेस रोज या तो डेली करना चाहिए, वीकली करना चाहिए, मंथली करना चाहिए, पर करना जरूर चाहिए। हमें अपने डेटा का रेगुलर बेसिस पर backup रखना चाहिए। तो ये एक मेथड बताया मैंने आपको। दूसरा मेथड जो यूज होता है उसमें हम लोग क्या करते हैं, जो tally Prime में डेटा का पाथ है, आप यहाँ देख पा रहे हैं डेटा पाथ, इस डेटा पाथ पर जितनी भी companies रखी हुई हैं उनके फोल्डर नंबर्स हमें ध्यान रखने होते हैं और जिस कंपनी का हम backup लेना चाहते हैं डायरेक्टली इस लोकेशन पर जाते हुए उस कंपनी का पूरा फोल्डर ही कॉपी कर सकते हैं। आइए उस मेथड को भी देख लेते हैं। जैसे हमारे इस कंप्यूटर सिस्टम में सी ड्राइव के अंदर यूजर्स, यूजर्स में पब्लिक, पब्लिक में tally Prime और यहाँ पर डेटा वाला फोल्डर बना हुआ है। सारी companies के डेटा यहाँ पर स्टोर है। तो हमें टेन थाउजेंड वाली कंपनी जो थी X Y Z private limited, यदि उस कंपनी के डेटा का backup लेना है तो इस फोल्डर को मैं यहाँ पर कॉपी करूंगा। देन जिस लोकेशन पर मुझे backup स्टोर करना है उस लोकेशन पर जाऊंगा और यहाँ पर आकर उसे पेस्ट कर दूंगा। तो ये भी एक मेथड होता है जिसमें हम पूरा पूरा फोल्डर ही कॉपी और पेस्ट कर लेते हैं। तो दोनों में से जो भी मेथड आपको उपयुक्त लगे, अच्छा लगे, आपके लिए सुटेबल लगे, उस मेथड का आप यूज़ कर सकते हैं। यदि आज का हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो, उपयोगी लगा हो, ज्ञानवर्धक लगा हो, तो आप इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए खुश रहिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।